हेलो एवरीवन, देखना शुरू कर चुके हैं आप अपना चैनल science classes. हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं through the aldehyde and ketones क्या होती हैं, उसमें हम लोग पढ़ रहे थे न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। आप उसी में आगे कंटिन्यू करते हैं addition of ammonia and their derivatives. Ammonia यानी कि NH3 and derivatives. Derivatives का मतलब क्या होता है कि इन्हीं से जो बने हुए प्रोडक्ट्स होंगे डेरिवेटिव्स, कि अमाइन ग्रुप से जैसे अमाइड बनता था, अमोनिया से जुड़े हुए नाइट्रोजन ग्रुप से जो अटैच्ड होके, चाहे वो प्राइमरी अमाइन हो, चाहे सेकेंडरी अमीन हो, चाहे डाइजोनियम साल्ट्स हो, जो भी ग्रुप्स यहाँ पे बनते हैं हम उनके बारे में यहाँ पे जिक्र करते हैं। तो अगर बात करें सबसे पहले आपके पास क्या प्रेजेंट होता है, कीटोन डबल बॉन्ड ओ के साथ अगर यहाँ पे हम NH3 अटैच करें, NH3 के साथ तो हम डायरेक्टली अटैच करके अमोनिया बना रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर जो ये रिएक्शन हम पढ़ते हैं कुछ इस तरह से देखने को पाते हैं, एच एन एच टू में ये जुड़ता है, एक एच ग्रुप होता है और एक होता है NH2 के साथ। तो जब ये ग्रुप अटैच होगा ज़्यादातर केसेस में यहाँ पे जो कार्बोनिल ग्रुप का प्रेजेंस प्रेजेंट होता है ये ब्रेकडाउन करता है। एक के पास O, अब O तो रहेगा, O के साथ क्या लग जाएगा H, और साथ में यहाँ पे क्या लग जाएगा NH2। अब इसको फर्दर हम रिएक्शन में पार्टिसिपेशन कराएंगे तो यहाँ से क्या देखने को मिलता है, वाटर लिबरेट कर जाएगा। और जब वाटर लिबरेट करेगा तो यहाँ पे कार्बन के साथ बॉन्डेड जो स्ट्रक्चर नजर आएगी, ये डबल बॉन्डेड स्ट्रक्चर नजर आएगी, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, और जो ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड होता है ये ऑक्सीजन के साथ ना होकर के, क्योंकि वाटर कहाँ से जाएगा, इसी OH से तो जाएगा, एक H से जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा NH। और जब ये डबल बॉन्ड NH यानी कि अमाइन ग्रुप जो NH2 था ये एमाइन ग्रुप था ना, अब एमाइन ग्रुप जब डबल बॉन्ड स्ट्रक्चर में चेंज हो जाता है तो इसको बोलते हैं हम इमाइन ग्रुप। यही आपके पास इमाइन ग्रुप कहलाता है। तो ये तो हो गए अमोनिया के साथ। अगर इसके डेरिवेटिव्स की बात करें, हम H की जगह पे चाहे एल्किल ग्रुप ले लें, चाहे एरीन ग्रुप ले लें, या फर्दर कोई और भी ग्रुप हम ले सकते हैं, हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। तो जैसे अगर हम यहाँ पे एल्काइल ग्रुप, तो एल्काइल ग्रुप लेंगे तो ये क्या हो जाएगा आर एन एच टू, और यहाँ पे कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ ये एज सच प्रेजेंस ही होगा। यहाँ पे जो ब्रेकडाउन होगा कार्बन के साथ ये OH, और इसके साथ क्या लगा होगा आर, और ये होगा NH2। अब जो NH2 था यहाँ पे NH2 ना लग के क्या लगेगा, आर तो H का हो गया ना, तो N और साथ में NH, R NH। अब H चला जाएगा इसके साथ वाटर के साथ, तो यहाँ पे जो कंपाउंड बनेगा कार्बन के साथ ये जो ग्रुप डबल बॉन्ड के साथ N लगेगा और N के साथ क्या हो जाएगा R। ये जो आपके पास एल्किल ग्रुप लगेगा इसको हम एमाइन ग्रुप नहीं बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम चिफ बेस।
ये चिफ बेस होते हैं। चिफ साइंटिस्ट का नाम था, कंपाउंड का नाम नहीं है, कोई इसकी मीनिंग नहीं है। चिफ साहब ने इसको बनाया था सबसे पहली बार, इसी वजह से इनके नाम पे मेंशन किया गया है। एल्किल चेन कोई भी हो सकती है, लॉन्ग कार्बन की प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी भी हो सकती है। तो ये जो डेरिवेटिव्स ग्रुप्स होते हैं इनके टर्म्स में ऑब्टेन होते हैं। आर की जगह पे ही अगर हम जनरल रिएक्शन में बात करें तो इसको मेंशन कर लेते हैं एक जेड के साथ एन एच टू और साथ में कार्बन डबल बॉन्ड ओ। जब रिएक्शन में ये पार्टिसिपेशन करता है तो कार्बन के साथ ये जो स्ट्रक्चर बनेगी आपके पास ओ एच और एच जो जा रहा था ये एज सच यहाँ पे क्या दिख रहा था जेड, तो ये क्या ग्रुप हो जाएगा एन एच जेड। और जब फर्दर यहाँ से हम रिमूवल कराएंगे, डिहाइड्रेशन कराएंगे यानी कि पानी का रिमूवल, तो ये जो स्ट्रक्चर होगी कार्बन के साथ डबल बॉन्ड एन और एन के साथ एच तो चला गया ना, क्या बचा है जेड। अब इस जेड की जगह पे देखो एच लगा था तो इमाइन बन रहा था, एल्किल ग्रुप लगा था तो ये चिफ बेस बना रहा था, और जेड की जगह पे हम अगर एरीन ग्रुप लगाएं या सामने आपको एक टेबल नजर आ रही होगी, उस टेबल में बहुत सारे कंपाउंड्स बने हुए हैं। जैसे सबसे पहले यहाँ पे हाइड्रोजन जो कि अमोनिया अभी हमने डिस्कस किया था, इसके बाद आर एल्किल ग्रुप लगा हुआ है जिसमें हम इमाइन ग्रुप की बात कर रहे हैं। इमाइन ग्रुप यहाँ पे चिफ बेस के नाम से जाना जाता है, ये ग्रुप हमने पढ़ लिया है अभी। अगर इसी जगह पे जेड की जगह पे क्या लगा हो ओ एच यानी कि हाइड्रोक्सिल ग्रुप, तो हाइड्रोक्सिल ग्रुप जब लगा होगा तो ये हाइड्रोक्सिल अमाइन के नाम से जाना जाता है। और जब इसका प्रोडक्ट जो फॉर्म होगा, ये फाइनल प्रोडक्ट की बात कर रहे थे जो जहां पे इमाइन बन रहा था, तो फाइनल प्रोडक्ट यहाँ पे बनेगा ऑक्सिम। इसी तरह एन एच टू, पहले से एन एच टू था, N H two, N H two दो ग्रुप लगते हैं, इस ग्रुप को बोलते हैं हाइड्राजाइन। हाइड्राजाइन ग्रुप जब रिएक्शन में पार्टिसिपेशन करेगा इसके साथ, चाहे वो Aldehyde हो चाहे कीटोन हो, इनके जो डेरिवेटिव्स बनेंगे वो होंगे हाइड्राजॉन। जेड ओ एन ई लग जाएगा जाइन की जगह पे, I N E की जगह पे ओ एन ई हो जाएगा, बाकी चेंजेस यहाँ पे कोई नहीं देखने को मिलेंगे। फिर उसी तरह से फिनाइल हाइड्राजिन के साथ जब रिएक्शन में पार्टिसिपेशन कराएंगे तो फिनाइल हाइड्राजोन बन के तैयार होगा। और यहाँ पे ये जो कंपाउंड है स्पेशली देखना, इसको बोलते हैं हम two comma four di nitrophenyl hydrazine. Hydrazine क्यों बोलते हैं? क्योंकि यहाँ पे एन एच ग्रुप लगा हुआ है। अब एच टू क्यों नहीं लगा हुआ है? क्योंकि एक बॉन्ड डिस्प्लेस खाली है जिसके साथ चेन जुड़ी होगी, इसी वजह से यहाँ पे एन एच लगा हुआ है। और ये होते हैं two comma four D N P और डेरिवेटिव्स होते हैं, चूंकि यहाँ पे इमाइन ग्रुप यानी कि हाइड्राजाइन की वजह से लगा हुआ है। अगर कोई और ग्रुप लगा होगा तो उनके अलग से डेरिवेटिव्स हम जिक्र करेंगे। अगर सिर्फ डाइनाइट्रो ग्रुप लगा होता तो इसको हम two four D N P बोलते। अब जब इससे कंपाउंड बनाएंगे तो हाइड्राजोन में कन्वर्जन हो जाएगा, जीन किसमें, जोन में। अगला जो रिएक्शन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको अलग से ध्यान रखिएगा। जो सी ओ एन एच टू यानी कि एमाइड ग्रुप किसके साथ, NH ग्रुप के साथ लगा है, तो ये क्या हो जाएगा, हाइड्राजीन वाला जो ग्रुप लगा हुआ है अमाइड ग्रुप के साथ जब कंबाइन करता है तो इसको बोलते हैं हेमी कार्बाजाइड। हेमी कार्बाजाइड या इसी को सेमी कार्बाजाइड भी बोलते हैं। सेमी का मतलब और हेमी का मतलब दोनों का आधा होता है। अगर यहाँ पे बात करें ग्रुप्स की तो ये कन्वर्जन हो जाएगा कार्बाजाइड कार्बाजोन में। हेमी एज सच रहेगा, हेमी कार्बाजोन या फिर सेमी कार्बाजोन के नाम से हम इसको जानते हैं। तो ये कुछ अलग से डेरिवेटिव्स जेड के आपको देखने को मिलते हैं, जो भी आपको टेबल के माध्यम से समझ में आ गई होगी। इनके अलग-अलग रिएक्शन इसी टेबल के पैटर्न पे, जैसे ये रिएक्शन हमने यहाँ पे लिखी हुई है, वैसे ही कॉपी में एक बार लिख लीजिएगा ताकि अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। इस रिएक्शन पे बेस्ड कई सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं, अभी आगे कई सारे मिलेंगे भी, जो रिएक्शंस हैं वो भी मिलेंगी, तो इनको अच्छे से तैयार जरूर कर लीजिएगा कि मैक्सिमम चांसेस हैं आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन इस टेबल से जरूर मिल सकता है। अगले रिएक्शन पैटर्न की बात करें हम तो हम यहाँ पे पढ़ते हैं रिडक्शन। रिडक्शन, अब रिडक्शन हम पढ़ेंगे किसका? रिडक्शन हम पढ़ रहे हैं Aldehyde का एंड कीटोन्स का, क्योंकि चैप्टर तो हम यही पढ़ रहे हैं तो रिडक्शन भी इन्हीं का कराएँगे, क्योंकि इनका केमिकल इक्वेशन या केमिकल रिएक्शन हम पढ़ रहे हैं। तो Aldehyde और कीटोन्स की अगर हम बात करें तो ये अपने जो रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं, अब ये इतनी आसानी से रिड्यूस होते नहीं हैं, इस वजह से स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट जैसे N A B H four sodium hydroborate या फिर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्रेट यूज किया जाता है L I A L H four, ये हाईली रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। इनकी प्रेजेंस में जो एल्डिहाइड्स होते हैं, Aldehyde कौन से, आर सी एच ओ, ये जब इनमें से कोई भी एक प्रेजेंस देखने को मिलेगी, एच टू रिडक्शन पार्टिसिपेशन कराया जाएगा, तो ये कन्वर्जन हो जाता है R C H two O H में, यानी कि ये बन जाता है आपका अल्कोहल। याद रखना Aldehyde से बनता है प्राइमरी अल्कोहल, लेकिन अगर हम कीटोन्स की बात करें तो कीटोन्स की हेल्प से हम बनाते हैं आपके सेकेंडरी अल्कोहल, जहाँ पे ये ग्रुप अटैच होगा और आर, ये स्ट्रक्चर बनती है सेकेंडरी अल्कोहल। और चूँकि कीटोन्स और Aldehyde के अलावा और कोई होता नहीं है यहाँ पे, तो अलग से कुछ और पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। अब ये तो हो गया रिडक्शन का एक सिंपल मेथड Aldehyde और कीटोन का, लेकिन यहाँ पे जो रिडक्शन होते हैं कोई ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ हम इन्हीं स्टेप्स के थ्रू पार्टिसिपेशन कराएँ। दो इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन यहाँ पे देखने को मिलती हैं। एक हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं जिसको मेंशन किया गया था क्लेमेंसन रिडक्शन। क्लेमेंसन रिडक्शन, इसमें रिडक्शन किया गया है अप टू अल्कोहल, लेकिन क्लेमेंसन रिडक्शन में हम देखते हैं ये जो आपके पास प्रेजेंट होते हैं, चाहे वो Aldehyde हो या कीटोन हो, दोनों को सीधे सीधे कहाँ पे पहुंचा दिया जाता है, हाइड्रोकार्बन्स में, हाइड्रोकार्बन्स में। लेकिन जब हम क्लेमेंसन रिडक्शन की बात करते हैं तो हमेशा याद रखना जिंक अमलगम यानी कि ZnHg की प्रेजेंस होती है और कंसंट्रेटेड HCl के साथ रिएक्शन में पार्टिसिपेशन कराया जाता है। कराया किसका जाएगा, कीटोन का ही तो कराया जाएगा, और जब रिडक्शन कराया जाएगा तो इसका मतलब यहाँ पे हाइड्रोजन जोड़े जाएंगे। तो हाइड्रोजन यहाँ पे हम अलग से मेंशन नहीं कर रहे हैं, इसका सिंपल सा मैटर्न का मतलब ही होगा कि यहाँ पे एडिशन किसका हो रहा होगा, हाइड्रोजन का, and removal of oxygen may be possibilities are available here, but जो कंपाउंड यहाँ पे बनके तैयार होगा ये हो जाएगा सी एच टू, यानी कि ये आपके पास बन जाएगा एल्केन और साथ में यहाँ पे लिबरेट होगा वाटर। ये बोला जाता है क्लेमेंसन रिडक्शन। इसी के पैटर्न पे एक और रिडक्शन रिएक्शन देखने को मिलती है जिसको बोलते हैं हम Wolff Kishner reduction. Wolff Kishner reduction, ये रिएक्शन भी इसी पैटर्न पे आपको देखने को मिलती है, वुल्फ किश्नर रिडक्शन। लेकिन इसके जो रिएजेंट होते हैं वो ये नहीं होते हैं। इसके जो रिएजेंट होते हैं ये जैसा अभी हम पीछे पढ़ के आए हैं N H two and N H two, क्या पढ़ा था हमने इसको, हाइड्राजाइन के नाम से जानते हैं। हाइड्राजाइन अभी हमने टेबल में भी इसका जिक्र किया था। हाइड्राजीन के साथ जब रिएक्शन में पार्टिसिपेशन होता है किसी भी Aldehyde या कीटोन ग्रुप का, तो हाइड्राजीन किस में कन्वर्जन हो जाता है आपका, हाइड्राजोन में कन्वर्जन हो जाता है। और ये जो कार्बन डबल बॉन्ड एन के साथ जुड़ा होता है, इसका एच ओ एच के साथ इसका एक एच चला जाता है और एक एच एज सच रहता है, तो एन एन एच टू यही तो बचता है आपके पास। ये हाइड्राजोन ग्रुप होते हैं, हाइड्राजोन। और जब इसका फर्दर रिएक्शन में पार्टिसिपेशन कराया जाता है, बट प्रेजेंस होती है यहाँ पे के ओ एच की या फिर ethylene glycol C H two O H and C H two O H, ये इथाइलिन ग्लाइकॉल या फिर के ओ एच की प्रेजेंस में जब इसका फर्दर रिडक्शन में पार्टिसिपेशन कराया जाता है तो ये जो बॉन्ड्स पहले से प्रेजेंट थे कार्बन के ग्रुप सी एच टू में टूट जाते हैं और साथ में एन टू यानी कि नाइट्रोजन गैस लिबरेट हो जाती है। तो ये चीज़ याद रखना, ये वुल्फ किश्नर रिडक्शन मेथड होता है। हाइड्राजाइन पहले हाइड्राजोन में और हाइड्राजोन किसमें, के ओ एच या इथाइलिन ग्लाइकॉल की प्रेजेंस में सिंपल सा हाइड्रोकार्बन में चेंज हो जाता है और साथ में नाइट्रोजन गैस लिबरेट हो जाती है। दोनों नेम रिडक्शन है, क्लेमेंसन और वुल्फ किश्नर, दोनों अलग-अलग रिएजेंट से बनी होती हैं और दोनों में अलग-अलग कैटालिस्ट भी यूटिलाइज किए जाते हैं, तो इनको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बाकी ये रिडक्शन के मेथड थे। अब बढ़ते हैं इनके oxidation मेथड की तरफ। अगले रिएक्शन की अगर हम बात करें तो oxidation यहाँ पे परफॉर्म किया जाता है। Oxidation जो आपका प्रेजेंस होता है ये डाइल्यूट एसिड की और डाइल्यूट एल्कलाइन सॉल्यूशन की प्रेजेंस में परफॉर्म कराया जाता है। Oxidation नेक्स्ट रिएक्शन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे देखने को मिलता है Aldehyde और कीटोन में डिस्टिंग्विश पैटर्न।
Oxidation किसकी प्रेजेंस में? नाइट्रिक एसिड HNO3 की प्रेजेंस में या फिर एल्कलाइन KMnO4 की प्रेजेंस में। तो ऑक्सीडाइजिंग जो रिएजेंट्स होते हैं K2Cr2O7 की प्रेजेंस में ETC, इनके साथ इनकी प्रेजेंस में रिएक्शन पार्टिसिपेशन कराया जाता है। Aldehyde और कीटोन दोनों सेपरेटली रिएक्शन ऑन करते हैं। Aldehyde की अगर हम बात करें, सिंपल सा रिएक्शन है आर सी एच ओ, जब इसका oxidation कराया जाएगा इनमें से कोई भी कैटालिस्ट यूज कर सकते हैं उनकी प्रेजेंस में, ये सीधे सीधे आर सी ओ ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं, ये जो एसिड या एल्कलाइन सॉल्यूशंस प्रेजेंट होते हैं ये डाइल्यूटेड पैटर्न पे भी हो सकते हैं। डाइल्यूटेड मीडियम में भी Aldehyde सीधे carboxylic acid में कन्वर्ट हो जाता है, अलग से हमें कुछ स्पेशल एफर्ट नहीं लगाना पड़ता है। लेकिन कीटोन की अगर बात करें तो थोड़ा सा पैटर्न इनका डिस्टिंग्विश देखने को मिलता है। कैसे? R C H two C double bond O C H two and C R की बात कर लेते हैं हम यहाँ पे एल्किल ग्रुप आर डैश. तो यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, जब इसका हम oxidation कराते हैं तो यहाँ पे प्रॉपरली डिस्टिंग्विश नहीं हो पाता है। Carboxylic acid में जो पहले से ओरिजिनल कार्बन की चेन होती है कीटोन की, उससे डिफर carboxylic acid बनता है, लेकिन carboxylic acid के डिफरेंट टाइप ऑफ छोटे-छोटे स्मॉल टुकड़े नजर आते हैं। जैसे यहाँ पे देखो आर सी एच ओ, अगर ये बॉन्ड यहाँ पे ब्रेकडाउन होता है, अगर हम यहाँ पे काउंटिंग की बात करें वन टू थ्री, तीन कार्बन एल्किल चेन को हम नहीं ले रहे हैं क्योंकि चेन बड़ी सी हो सकती है, छोटी भी हो सकती है, तो एक बॉन्ड इसके इसके बीच में टूट सकता है, एक बॉन्ड इसके इसके बीच में। अगर बॉन्ड यहाँ पे टूटा पहले तो आपके पास आर सी ओ ओ एच और प्लस ये R C H two C O H, R C H two C O O H, ये ग्रुप बनेगा अलग से। कोई जरूरी नहीं है कि यहीं से बॉन्ड ब्रेकडाउन हो, यहां पे भी बॉन्ड ब्रेकडाउन हो सकता है। तो ये R C H two C O O H और प्लस में आर सी ओ ओ एच। अब ये जो हिस्सा है डैश का यहां पे और यहां पे, तो देखो carboxylic acid के टोटल चार अलग-अलग टुकड़े ऑब्टेन होते हैं। बनता carboxylic acid ही है, लेकिन कार्बन चेन अलग-अलग पार्ट में ब्रेकडाउन कर जाती है और जो ओरिजिनल कीटोन चेन होती है उससे कम नंबर की carboxylic acid की चेन फॉर्म होती है ड्यूरिंग द oxidation. इसी oxidation पैटर्न पे बेस्ड होते हैं आपके कुछ केमिकल टेस्ट जो हमने अलग से सेपरेट वीडियो में ऑलरेडी आपको प्रोवाइड करा रखा है, जिसमें हमने टॉलेंस टेस्ट, फेहलिंग टेस्ट और आइडोफॉर्म टेस्ट का जिक्र किया हुआ है। वही सारे रिपीटेड पैटर्न्स पे समराइज्ड वे में हम थोड़ा-थोड़ा सा फटाफट क्विकली एक बार रिवाइज करते हैं, फिर आगे की रिएक्शंस कंटिन्यू करेंगे। अगर अभी तक आपने टेस्ट का वीडियो नहीं देखा है तो नीचे आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पे ये वीडियो अवेलेबल है जिसमें हमने एक अलग से सेपरेट वीडियो लगभग 40 मिनट का वीडियो है जिसमें सारे जो केमिकल टेस्ट है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में अभी तक पूछे जा चुके हैं या पूछे जाने के चांसेस हैं या जितने भी मैक्सिमम इंक्लूडेड हो सकते हैं उनसे बाहर आपको एक भी टेस्ट देखने को नहीं मिलेगा, तो उनको एक बार अच्छे से एग्जाम में अपीयर होने से पहले ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। अगर उसकी पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, वहाँ पे जाएंगे तो आपको टेस्ट से रिलेटेड पीडीएफ फाइल भी वहाँ पे अवेलेबल है, मिल जाएगी। Tollens test, Tollens test in the presence of ammoniacal silver nitrate group की प्रेजेंस में रिएक्शन में पार्टिसिपेशन कराया जाता है। इसकी वजह से देखने को मिलता है A G N H three whole twice, ये जो आपका ग्रुप होता है पॉजिटिव के साथ और साथ में ओ एच ग्रुप प्रेजेंस में देखने को मिलते हैं। और प्रेजेंस यहाँ पे देखने को मिलती है किसकी, सी एच ओ ग्रुप की, जो सी है एच और डबल बॉन्ड ओ के साथ आर, Aldehyde ग्रुप की प्रेजेंस होती है। टॉलेंस टेस्ट और फेलिंग टेस्ट, इन दोनों को ध्यान रखिएगा, ये दोनों टेस्ट मेनली डिस्टिंग्विश करने के लिए परफॉर्म कराए जाते हैं Aldehyde को कीटोन से। Aldehyde के साथ ये रिएक्शन परफॉर्म करते हैं बट कीटोन्स के साथ ये रिएक्शन परफॉर्म नहीं करते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो प्रेजेंस होती है Aldehyde ग्रुप की, ये ओ एच ग्रुप के साथ सीधे सीधे कन्वर्जन में पार्टिसिपेशन करते हैं। R C O O minus, अगर यहाँ पे एच ग्रुप प्रेजेंट होता है तो ये आपका जो carboxylic acid होता है उसमें कन्वर्जन हो जाता है। ये भी एक टाइप का क्या होते हैं, oxidation रिएक्शन होते हैं, जबकि इसके साथ यहाँ पे आपका अलग से एजी सिल्वर का प्रेसिपिटेट यहाँ पे ऑब्टेन हो जाता है और जो सिल्वर ऑब्टेन होता है ये टेस्ट ट्यूब में एक लेयर बना लेता है, इसीलिए इसको एक और नाम से जानते हैं silver mirror test because of this silver. ठीक इसी तरह ये जब बात करते हैं फेलिंग सॉल्यूशन की, तो फेलिंग सॉल्यूशन भी R C double bond O और एच के साथ रिएक्शन में परफॉर्म कराया जाता है। फेलिंग सॉल्यूशन ये सी यू प्लस और जो आपके पास प्रेजेंट ग्रुप हैं इसके नाम को मेंशन करें तो सोडियम पोटेशियम टार्टरेट बोलते हैं, या फिर इसी को रॉचेली सॉल्ट के नाम से जाना जाता है। रॉचेली सॉल्ट कॉपर सल्फेट का जो मिक्सचर होता है इसी को हम बोलते हैं फेहलिंग सॉल्यूशन। यहाँ से मेन जो प्रोडक्ट ऑब्टेन होता है वो होता है कॉपर के प्लस आयन, और जब इनका रिएक्शन एल्कलाइन मीडियम में पार्टिसिपेशन कराते हैं तो मेनली जो प्रोडक्ट बनता है आपके पास ये R C O O minus में ब्रेकडाउन तो एज सच होता ही होता है क्योंकि ये कार्बोक्सिलेट आयन होते हैं। इसके साथ यहाँ पे कॉपर के ऑक्साइड बनते हैं। कॉपर के जो ऑक्साइड यहाँ पे बनते हैं इसका कलर होता है reddish brown, reddish brown colour का ये पीपीटी बनता है और पीपीटी डिस्टिंग्विश कर देता है। अगर ये कीटोन होता तो ये रेडिश ब्राउन कलर का पीपीटी फॉर्म नहीं होता। ये Aldehyde ग्रुप के साथ रिएक्शन करता है और रेडिश ब्राउन कलर का प्रेसिपिटेट फॉर्म करता है। अब नेक्स्ट रिएक्शन की बात करें तो मेंशन किया गया है मिथाइल कीटोन। मिथाइल कीटोन कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पे सी एच थ्री C double bond O group की प्रेजेंस हमेशा होनी चाहिए। और इसके अलावा कोई भी चेन हो, कितनी भी लंबी हो, उससे मतलब नहीं है, बट एक सी एच थ्री और एक C double bond O group की प्रेजेंस मैंडेटरी है। और जब ये ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट होता है तब इसकी रिएक्शन में हम पार्टिसिपेशन कराते हैं सोडियम हाइपोहैलाइट। हैलाइट क्या होता है? एक्स, और एक्स कौन सा हो सकता है? क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, या फिर आयोडीन हो सकता है, बट ये सोडियम हाइपोहैलाइट यहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, ये मिथाइल कीटोन ग्रुप की प्रेजेंस मैंडेटरी होती है जब NaOX ग्रुप के साथ यानी कि सोडियम हाइपोक्लोराइट ग्रुप के साथ रिएक्शन में पार्टिसिपेशन देखने को मिलता है। तो आपका ये जो हिस्सा होता है R C O O N A, sodium के एसीटेट ग्रुप फॉर्म करते हैं और साथ में जो ये सी एच थ्री ग्रुप होता है एक्स के साथ कंबाइंड करता है और सी एच एक्स थ्री बना लेता है। अब यहाँ पे ये कंफ्यूज मत होना कि एक ही एक्स है और यहाँ पे कैसे, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, इनको बैलेंस कर लेते हैं रिएक्शन को। ये जो आपके पास बनता है इसको बोलते हैं हम हैलोफॉर्म्स, ये कहलाता है हैलोफॉर्म। इसी तरह से एक रिएक्शन आपके पास मेंशन की गई है, सी डबल बॉन्ड सी इसके साथ एच और इधर से आपके पास सी एच थ्री लगा हुआ है, यहाँ पे आपके पास सी एच थ्री और इसके पास सी और डबल बॉन्ड ओ साथ में सी एच थ्री लगा हुआ है। तो देखिए जरा यहाँ पे डबल बॉन्ड इन ग्रुप है, सोडियम हाइपोहैलाइट के साथ जब रिएक्शन में पार्टिसिपेशन कराएँगे तो इसकी सेहत में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी कि इस डबल बॉन्ड की जो भी अंतर आएगा वो कहाँ पे आएगा, इसके साथ आएगा, बाकी और कहीं पे कोई चेंजेस नजर नहीं आते हैं। और जब सिर्फ यहीं पे डिफरेंस आएगा तो यहाँ पे जब बात करते हैं सोडियम हाइपोक्लोराइट ग्रुप की हम यहाँ पे जिक्र करते हैं, अगर ये क्लोराइड ग्रुप प्रेजेंट होगा तो रिएक्शन में जब पार्टिसिपेशन होगा तो ये वाला जो हिस्सा है पूरा का पूरा ये आपके पास सोडियम के साल्ट बनाएगा, carbon double bond carbon as such रहेगा, सी एच थ्री भी एज सच रहेगा, ये भी एज सच रहेगा, इसकी सेहत में कोई चेंजेस नहीं होंगे। यहाँ पे जो सी डबल बॉन्ड ओ है यही आपका चेंजेस शोन करेगा और इसके साथ ओ एन ए जुड़ेगा और C H C L three यानी कि बना लेगा आपके पास ये क्लोरोफॉर्म। अब क्लोरोफॉर्म तो आसानी से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, तो जब क्लोरोफॉर्म पता लग जाएगा तो इसका मतलब ये प्रेजेंस होगी यहाँ पे C double bond O C H three यानी कि मिथाइल कीटोन ग्रुप की प्रेजेंस यहाँ पे सोन होगी। इसी को आप फॉलो अप करते हुए जो हैलोफॉर्म रिएक्शन है एक टेस्ट परफॉर्म किया जाता है जिसको बोलते हैं हम आइडोफॉर्म टेस्ट। जो आइडोफॉर्म टेस्ट होता है इसमें mainly C H I three iodoform perform होता है जब यहाँ पे हम यूज करते हैं सोडियम हाइपोआयोडाइड। और ये परफॉर्म टेस्ट किसके साथ किया जाता है, याद रखना compound C H three C double bond O ये ग्रुप मैंडेटरी है, अगर ये प्रेजेंस नहीं होगा तो आयोडोफॉर्म टेस्ट परफॉर्म नहीं होगा। और जो आयोडोफॉर्म होता है ये आपका येलो कलर का प्रेसिपिटेट फॉर्म होता है, येलो कलर का पीपीटी होता है, इसलिए आसानी से हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि हाँ यही क्या है, आयोडोफॉर्म टेस्ट परफॉर्म कर रहा है। इसके साथ यहाँ पे अगर C H C H O H, अब यहाँ पे सी एच थ्री होगा, यानी कि आपके पास सेकेंडरी अल्कोहल भी अगर प्रेजेंट है तो वो भी आयोडोफॉर्म टेस्ट परफॉर्म करता है। अब यहाँ पे एक बॉन्ड अवेलेबल होगा, कार्बन की चेन कितनी भी लंबी हो दूसरी साइड में उससे हमें लेना देना नहीं है। ये ग्रुप अगर दिखेगा सी एच ओ एच या C H three C double bond O, इसका मतलब होता है कि दोनों परफॉर्म करेंगे आयोडोफॉर्म टेस्ट और डिस्टिंग्विश कर सकते हैं हम, आइडेंटिफाई कर सकते हैं कीटोन ग्रुप को या फिर सेकेंडरी अल्कोहल को। और एल्डिहाइड्स के लिए तो हमारे पास टॉलेंस और फेहलिंग टेस्ट ऑलरेडी प्रेजेंट हैं, तो हम इनके थ्रू आइडेंटिफाई कर सकते हैं एल्डिहाइड और कीटोन्स के बारे में। उम्मीद है बेहतर ढंग से समझ में आ गई होंगी। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा ताकि वो भी इसको अच्छे से रिपीटेड पैटर्न पे दोबारा से समझ सकें अगर किसी तरह की अभी कुछ समस्या रह गई हो तो। मिलते हैं अगले वीडियो में अगली कुछ कन्वर्जेंस और रिएक्शंस के साथ। अभी के लिए इतना ही। जय हिंद।